नमस्कार दोस्तों, SVVS चैनल के आज के इस एपिसोड में आपका स्वागत है आज इस वीडियो में हमने प्रियास किया है कि उन तरीकों को बताने का जिन से हैकर्स आपके बैंक से पैसा चुरा सकते हैं आपके ओनलाइन ट्रांजेक्शन आपकी सारे बैंक की डीटेल वो ले सकते हैं तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा पांसो और हजार उपे के नोट बंद होने के बाद ओनलाइन ट्रांजेक्शन में बड़ोतरी हुई है पिछले कुछ समय से देश में ओनलाइन शोपिंग करने वालों की संख्या भी बड़ी है Flipkart और Amazon जैसी बड़ी e-commerce कमपनियों ने सेल के जो आकड़े दिये हैं वे बताते हैं कि ओनलाइन शोपिंग भारत में हीट हो रही है शोपिंग के अलावा ओनलाइन बैंकिंग और बिल पैमेट जैसे कई काम किये जाते हैं इससे सुवीदा तो होती है मगर हैकर्स का खत्रा भी बना रहता है तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं कुछ जानकारिया जिनसे आप अपने बैंक की डिटेल अपनी information को secure कर सकते हैं हैकर्स से अगर आपको बचना है तो यह पता होना चाहिए कि वे आपका पैसा किस प्रकार चुरा सकते हैं और उसके बाद हम आपको कुछ टिप्स भी बताएंगे फर्स्ट है की स्ट्रोक लोगिन आप गलती से कोई software डाउनलोड कर लेते हैं जो चुपके से आपकी जानकरिया net banking के password, card की details अधी hackers को बेज़ता रहता है इससे hackers आपकी जानकरिया ले सकते हैं जैसे कि दोस्तों हम बहुत सी बार क्या करते हैं किसी software को free में खरीदने के लिए या फिर free में इस्तेमाल करने के लिए हम क्या करते हैं कि वो software उसकी जो main side होती है वहाँ से नहीं लेते हैं और third party से लेते हैं लेकिन हम ये नहीं सोचते हैं कि वो हमें ऐसा क्यों कर रहे हैं बहुत सी बार क्या होता है कि hackers आपको software तो free में दे देंगे लेकिन वो कुछ ऐसे software आपके साथ download करवा लेंगे जो कि आपकी personal detail, net banking, password वगेरा उनको दे देते हैं और उससे वो hacking कर सकते हैं आपके पैसे चुरा सकते हैं तो हमेशा ध्यान रखे कि आप जो कोई भी software डाउनलोड करते हैं इंटरनेट से तो वो secure site से ही करें दूसरा है farming इस तकनिक के तहट दोख़दड़ी करने वाले आपको नकली वेबसाइट पर ले जाते हैं जो देखने में एकदम असली लगेगी जैसे ही आप transaction करेंगे तो net banking या card की जो भी detail होती है उसे hackers चुरा लेते हैं और बाद में आपके पैसो को चुरा लेते हैं दोस्तों हमेशा द्यान रखें आप जो कोई भी website open करते हैं या फिर आप simply name से search करते हैं उस दोरान आप जो भी search result आता है उसके नीचे आपको website लिखी मिलती है तो एक बार आप उस website को जरूर देख लें उसका URL देख लें आप यह चेक कर लें कि वह first https से शुरू हो रही है या फिर नहीं उसके आगे लोग का आइकन हे की नहीं किसी भी online shopping website पर अगर आप जाते हैं तो उसे एक बार अच्छी तरह से चेक कर लें उसके बाद ही आप shopping करें थड़े दोस्तों malware hackers ऐसा software तयार करते हैं जो ATM या bank server के computer system को damage कर देते हैं इससे वे गोपनिये जानकरिया हा install रखें अगर आप पैसे देकर कोई antivirus आप नहीं ले सकते हैं तो Microsoft Security Essential जो आपके Windows PC होगा तो उसमें मुफ्त में मिलता है अगर Windows 10 है तो वो पहले से आपको मिलता है simply आपको उसे update रखना है और हपते दो हपते में 5-7 दिन में आपको अपने PC को scan करना है जिससे आपके PC मे जो malware होंगे वो हट जाएंगे और आपके payments की जो detail होती है वो secure रहेगी फॉर्थ है दोस्तो phishing और wishing phishing में आपको क्या क्या जाता है spam mail के जरिये बेवकूफ बनाया जाता है आपको लगेगा कि email असली source से आई है लेकिन वो hackers द्वारा बेजी गई होती है इस तरह से mobile phone या SMS क जरिये बी ऐसा किया जाता है इन तरीकों को अपना कर आपको फसा कर आपके password या पीन अकाउंट हासिल किया जाते हैं दोस्तों हमने बहुत बार online shopping करते हैं या फिर net banking करते हैं तो उसमें दिया होता है कि कोई भी pop-up आए आपको उसका response नहीं देना है तो एक बात में बता अगर ऐसा कोई email आता है जो कि आपकी bank detail लेता है या फिर आपको कोई ऐसा call आता है जो कि आपकी bank detail मांगता है उस दोरान आप बिल्कुल भी ऐसा काम मत करें भले वो आपको एक लाक रुपई की चीज एक रुपई में ही क्यों न देता हो सबसे पहले आपकी responsibility बनती है कि आ email आता है जो कि आपको लालच देता है उसका response कभी मत दे फिफ्ट पॉइंट है सीम बदलना इस तरीके से धोकादड़ी करने वाले लोग क्या करते हैं आपके ID प्रूफ की मदद से duplicate SIM ले लेते हैं और आपकी जो original SIM होती है वो बंद हो जाती है और आप क्या करते हैं OTP यह हमारा क्या भी गार्ड लेंगे ID वगेराग पर हम ध्यान नहीं देते हैं तो आप उन चीजों पर आज से ही ध्यान देना शुरू करते हैं शिक्स है दोस्तों अंसेफ है यानि कि यह है जो लोग Android से अपना काम करते हैं वो क्या करते हैं कि third party जैसे कि Google Play Store को छोड़ के द और वो आप अपने mobile में इंस्टॉल करते हैं तो वो आपकी जो information है hackers उन से चुड़ा सकते हैं तो आप हो सके जब तक Play Store से ही कोई एप इंस्टॉल करें बहुत से लोग क्या होते हैं कि कुछ MB बचाने के चक्कर में Bluetooth या फिर Wi-Fi से एप ले लेते हैं और वो इस बात पर ध् करते हैं तो आप हो सके जब तक Play Store से ही एप इंस्टॉल करें और अपने Android मोबाइल में सेफ पासवर्ड रखें यनि कि अपना mobile किसी दूसरे आदमी को हाथ में मत दे क्यूंकि वो भी ऐसी Apps डाल सकता है आपके मोबाइल में जिनसे वो आपके मोबाइल को पूरा कंट्रोल क कर सके तो दोस्तों मैंने इस वीडियो में आपको कुछ बैसिक जानकारिया देने का प्रयास किया है यह जानकारिया उतनी अडवांस तो नहीं है शायद आपकी कुछ मदद कर दे अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमा आपकी करेंस